आपस में कोई संगरश नहीं चल रहा है आपस में हम सब एक हैं और एकता और खास तोर पर हमारी जो लेडीज हैं उनकी एकता और उनकी मजबूती के सामने पहले अपदे कि अमिच्छा साब के आप जो बयानात पहले के देखिए किस गुरूर से और किस तकबूर से बात करते तो हम लोग अंदे नहीं हैं हम लोग समझ रहे हैं कि यह जो मनुवादी दिया है वो टिम टिमाक के टाइम थोड़ा ज्यादा लोल करता है पर हमारे लोग आज भी आपने देखा कोई प्रब्लम नहीं है वो जैन्मिन उनकी कंसर्स थी कि इतने सारे केसे जो पुलिस कर रह में अब लीगल एडवाइजर के तौर पर एक चाहरा है जो कि आगे जो लड़ाई है उसको लड़ता वो नजर आएगा यहां की जो लेडिस बैटी है ना वो लीडर है महमूद प्राचा सबसे जोटा सबसे सबसे ज्यादा पीछे खड़े ओने वाला कारे करता है कोई से मिले भी हैं तो क्या कुछ आगे बात हुए क्योंकि सुप्रीम कोट ने जो रिप्रेजेंटेटिव त्यार किये हैं जो कि आके आप मुलाकात करेंगे महिलाओं से बात करने के बाद क्या समझ में आया आपको कोई सॉलूशन अब निकलेगा सॉलूशन तो एक ही है इस ब बहुत ज्यादा बहबीत हैं हम समझते हैं 85% जनता अब साथ हो गई है तो इसलिए यह लोग तरह तरह की अफ़ाय फेलाते हैं पहले अफ़ाय यह फेलाई कि यहां से कौन-कौन फंड कर रहा है पुलिटिकल पार्टी को क्रेटिट दिया मैं खुल के बोल रहा हूं किसी प बाने के लिए कभी आरेसे यहां गोली चलवाती है पुलिस के लोग खुद गोली चलाने वाले लेकि आते हैं तो ऐसी सांजिशे चलती रहेंगी और नाकाम होती रहेंगी आप चाहिंगा कि रात को तीन बजे मिटिंग होगी क्या सर आपके उस मिटिंग में शामिल वहां हमारी शाहिन बाग की तरफ से मुझे और चैंशेकर अजाद साब की तरफ से उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ी जिम्मेदारी दिये यहां के लोगों नहीं के मैं उत्तर प्रदेश में जाला है एक बात दूसरी बात आप अमिच्छा साब से उनकी स्ट्राटेजी पूछते हो जो हमारी चार बजे या तीन बजे की स्ट्राटेजी नहीं पूछते हैं किसे तोड़ना है उसकी प्लानिंग बताएंगे हम तो यहीं बता रहा है हम समिधान की रक्षा करने के लिए बहुत सारी मीटिंग्स करते एक नहीं करते हैं आज एक आपको पता लग ग लोग प्लान कर रहे हैं वह समिधान तोड़ने के लिए फिर से मैं आप से पूछा हूं कि क्या महभू प्राचा अब शाहिन बाग की लीगल एडवाइसर के तौर पर सामने आतोई नजर आ रहे हैं महमूत प्राचा की कोई अवकात नहीं है शाहिन बाग की महिलाओं के साम में पूरे मुल्क में जितने लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं कोई महमूत प्राचा कोई एमियत नहीं रखता हमारे में से कभी कोई लोग आगे सामने आएगा अपने उपर गोली खाने के लिए अभी जैसे कुछ देर के लिए मैह था कि कोई मुकदमा बनेगा तो मुश्प